वह हमारे ठाकुर जी को बहुत भड़ा खुला सा स्थान चाहिए रहने के लिए जिसमें वे अकेले विराजमान हों सकें खुल के अराम से कंपर्टेबल होके बैठ सकें जहां पर कोई और ना हो ऐसा स्थान उनको चाहिए अब आप लग सोचेंगे अब में क्या कह रही हूं है अब सभी प्यारे-प्यारे क्रिश्न प्रेमयों का अश्च घया मेरा नमस्कार नहीं हैंध सब की अ क्रिश्न सकी एक बार फिर से आप सबके सामने एक और बहतरीन सा टॉपिक लें आज जो है आज का टॉपिक है वो है काफी कॉमन जो मैं लेके आई हूं सबकी समस्या का समधान ज्यादतर जो मिडल क्लास लोग है जो नहीं भी है उनके पास ठाकुर जी को रखने का स्पेस नह अगर खर भी एक मुझे का नहीं है ठीक है बड़ा है घर भी लेंकन ऐसा कोई एकांत कोई स्थान नहीं है साइंशल नहीं एसा प्रहपर जिसमें धागो्रटी को ला सकें ! य ek उनका स्थान कोई एक विराजमान किया जा सकें तो लेकिन वेकांत को लाना चाहते हैं तो वो क्या करें या जो लोग के पास सिर्फ एक ही कमरा है और सिर्फ रसोई घर है और वे ठाकुर जी को लाना चाहते हैं उनकी सेवा करना चाहते हैं तो वो क्या करें इस विशह मैं आपको पहले सबसे पहले बता दूँ विशह के बारे में शुरू करने से पहले मैं आपको या दि को लेकर कि आपी confusion clear करती रहती हूं हर एक शूप्शुम से शूप्शुम के topic पर मैंने वीडियो बनाई हुई है आप मेरे चैनल पर check out कर सकते हैं कोई भी समस्या हो आप मेरी playlist check कर सकते हैं अज की विशन के बारे मात करते हैं अगर आप ठाकुर जी को विराजमान करना चाहते हैं कोई भी स्वरूप लड़ू को पाल का बढ़ा हो मड़ी ठाकुर जी हो मुर्ली दर स्वरूप कोई भी हो पहले तो मैं आपको साथ साब बता दू था थाकुर जी को भूत भड़ा खुला सा स्थान चाहिए रहने के लिए और बहुत जिसमें वे अकेले विराजमान हों सके खुल के अराम से कमपर्टेबल होके बैठ सकें जहां पर कोई और ना हो ऐसा स्थान उनको चाहिए अब आप लग सोचेंगे मैं क्या कह रही हूं बैसा स्थान हम कहां से लाएं जहां पर एकांद वास हो कोई और हो आया ही ना कि केवल अकेले ठाकुर जी ही बैठें पर विराजमानों से कोई और बिना उनको भाता नहीं है आपकेले वे वही पर कंफर्टेबल होके रहते हैं तो मैं आप लोगों को बता दूँ मैं किसी कमरे घर की बात नहीं कर रही ही ठाकुर जी जो मैं बात कर रही हैं जहां क्एले रहना पसंद करते हैं और किसी आना- फिर नियां जो भी तान ही उसमें, तो भी होगी क्ःशका में थैया है, तो आप के घर में नहीं, किसी किचन में, रूम में नहीं, किसी मंदिर में नहीं, किसी स्थान विशेश पर नहीं, वो आपके रिदे में सबसे पहले आएंगे, जो उनको, साफ सुतर के भी उनकी कोई डिमांड नहीं है, कि आपका रिदे साफ होना चाहिए, अन्तेकरण साफ होना चाहिए, मलीन नहीं कर देंगे बागी सबको आपके रिदे से भगा देंगे यह सिर्फ उनकी एक इकलोती शर्थ है अंत्यकरण आपका रिदे साफ पर खुद कर देंगे और बाकी सबको भी महां से साफ कर देंगे और अकेले विराजमान वही रहेंगे अपना रिजर्वेशन एकले करवा लिए यही एक उनकी शर्थ है जहां पर उनको अकेले रहना पसंद है आपका हरिदे बाकी मंदिर की स्थान की कोई चिंता इतनी बड़ी टेंचन लेने वाली कोई बात है ही नहीं आपको टेंचन तो हरिदे की भी नहीं है वो एक बार आजाएंग तो अपने आप ही खाली कर देंगे, खाली करवा लेंगे सारे इस थान अपने लिए, उसमें आपको कोई सोच नहीं है, कुछ करना ही नहीं है, एक बार वे रिदे में आने चाहिए हो आएंगे, तो जब आप लाने की सोचोगे, तो अपके रिदे में आ चुके हैं, जब आप मन में सोचते हैं कैसे दिखके आपको अच्छे लगते हैं ठोड़ा बहुत भी इसका मतलब कई न कई आपके रिदे में प्रीती जाग़े तो ये उनके व्रति इसलिए उनको लाने का मन कर रहा है सेवा करने का मन कर रहा है और इतनी भी हुई है तो तो एक दिन दीरे दीरे वो भी जंकुरित हो चुका है, वो दीरे दीरे पौधा बड़ा हो जाएगा, बड़ा होगा, तो व्याद के अंत्य करण रुपी हिरदय में पूरे अकेले फैल के वराजमान हो जाएगे, कि और कोई किसी ही जगे महां पर ना हो, बागी जो लोग कोो आप थोड़ा सा कुछ ऐसी जगह कोर सकते हैं, कई Anto लग छोटी सी टेबल लग लगा है जो थोड़ी एक कोने में हो न ऐरं, जो पीजहने लाश्टे में निह होते हैं , किसी आनने के रास्ते में नहीं चाहिए, यह पर बार बार आना जाना हो, और कि ऐसी जोड़ा के 이상 और जो अलग हो और वहां पर अपने कोई कपड़ा भी चाके वहां पर ठाकुर्जी को विराजमान कराईए और उस एरिये को जहां पर हैं उसको सुगंधित रखने की कोशिश कीजिए जासे जाधा जिससे कि आपको फील आएगी हां यहां पर ठाकुर्जी वाकई में साफ सफाई का थोड़ा जगह को थोड़ा क्ली लेंस रखें तो यह सब चीजे हैं ऐसा कोई बड़ा होनी कि आपको मंदिर ही लाना है बड़ा या कोई अच्छा अलग स्पेस होना चाहिए बहुत बड़ा और एक और चीज लोग पूस्ते हैं कि क्या हम रसोई घर में मंद पास एक ही रूम है तो एक उस रूम में ही रख लीजिए अलग से स्टूल जैसे मैंने बताया वहां पर रखकर उसके एक कर्टेन का एक कॉर्णर में जुगाड कर लीजिए वहां पर आप इठा सकते हैं रसोई से अच्छा अच्छा अगर आप वैसे भी देखें ठाकुर प्रतिमी सोचना है तो यह चीज जो लोग को बड़ी समस्या रहती है कि कहां उनको रखेंगे जगह नहीं है या बहुत कम जगह है जगह है लेकिन असी कुई स्थान विशेश नहीं है मंदिन नहीं है बनवाय नहीं है तो क्या करें तो इन सब चीजों पर ध्यान देने की उनके लिए रखता है वो मैंने आपको बता दिया वो आपका रिदय जो उनको अक्लो अकेला चाहिए वो भी काम आपको नहीं करना हो भी वो खुदी कर देंगे तीज की आपको टेंचन नहीं लेनी प्यान जाद जगह की भी नहीं लेनी कि स्थान विशेश बनवाना है उन प्रश्न कर सकते हैं और वीडियो कैसे लगी लाइक कर सकते हैं और मैं कहते हूं कि शेयर जरूर किया कीजे मेरी वीडियो को जासे ज्यादा जो लोग ठागुर्जी की सेवा करते हैं उन लोगों से जो शेयर किया कीजे तरवीज लोगों को जासे ज्यादा लोगों पता चले चैनल को सब्सक्राइब पर लीजिए योगे मैंसी वीडियो बनाती रहती हूं और अब मुझे आग्या दीजिए मैं चलती हूं हरे क्रिश्ना